हेलो एवरीवन, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Pupil teacher में। CTET दिसंबर 2021 की तैयारी को ध्यान में रखते हुए मैंने आप लोगों के साथ CTET Paper 2 में पूछा जाने वाला एक महत्वपूर्ण विषय जिसे हम विज्ञान साइंस के नाम से जानते हैं, इसकी एक स्पेशल सीरीज आप लोगों के साथ शुरू की थी। आज हम इसी सीरीज को कंटिन्यू करेंगे जिसके अंदर मैं आप लोगों के साथ दूसरा चैप्टर कवर करूंगी जो कि है फूड, जिसे हम भोजन के नाम से जानते हैं, जो कि एक इंपॉर्टेंट टॉपिक माना जाता है CTET की परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू। तो चलिए वीडियो शुरू करें। और इससे पहले अगर आपने इसके पहले वाला पार्ट नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगी, आप इसके पहले वाला पार्ट देख सकते हैं। और अगर आपको बाकी विषयों की तैयारी करनी है तो आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए, हर विषय की अलग अलग प्लेलिस्ट बनाई गई है। साथ ही साथ आप मेरे साथ telegram group पे भी जुड़ सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करें। सबसे पहले अगर हम देखें कि फूड यानी कि भोजन क्या होता है, तो देखिए यहाँ पर हम लोगों को बता रखा है कि फूड क्या है। फूड ऐसी चीज़ को बोलते हैं जो कि हमें नरिश करता है, हमारी शरीर को, हमारी बॉडी को। Food is that which nourishes the body, जो कि हमारी बॉडी को नरिश करता है और साथ ही साथ हम लोगों को एनर्जी देता है, हम लोगों को ताकत देता है ताकि हम किसी कार्य को कर सकें, अपनी बॉडी को बिल्ड कर सकें, अपनी बॉडी को रेगुलेट कर सकें यानी कि संतुलित कर सकें और साथ ही साथ प्रोटेक्ट भी कर सकें। तो देखिए फूड एक तरीके से हमारे लिए आहार है, वो चीज़ों को जिससे हमें एनर्जी मिलती है, हमारी बॉडी बिल्ड होती है, हमारे जो शरीर है वो संतुलित रहता है और साथ ही साथ इसका हम प्रोटेक्शन भी कर सकते हैं। यहाँ पे बता रखा है कि अगर हम सोर्सेस देखें फूड के तो क्या-क्या सोर्सेस है। पहला है प्लांट सोर्स और दूसरा है एनिमल सोर्स, यानी कि हम कुछ प्लांट प्रोडक्ट खा सकते हैं और कुछ एनिमल प्रोडक्ट भी खा सकते हैं। इसके अलावा दो अलग-अलग टर्म होते हैं, सबसे पहले न्यूट्रिशन और अगला है न्यूट्रिएंट। इन दोनों में कई बार कंफ्यूजन होता है क्या होते हैं, तो जरा ये देख लेते हैं। न्यूट्रिशन क्या है, ये एक ऐसी प्रक्रिया मानी जाती है, ये एक ऐसा प्रोसेस माना जाता है जिससे कोई भी ऑर्गेनिज्म अपना फूड इंटेक करता है, यानी कि खाना खाने की जो प्रक्रिया होती है वो हमारा यहाँ पे न्यूट्रिशन कहलाती है। और न्यूट्रिएंट क्या कहलाते हैं, हमारे भोजन में, हमारे खाने में जो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होते हैं जैसे कि carbohydrate, protein, fat, vitamin, minerals, वो सभी हमारे जो कंपोनेंट होते हैं वो क्या कहलाते हैं, वो न्यूट्रिएंट कहलाते हैं। तो न्यूट्रिशन क्या है, ये एक प्रोसेस है, ये एक प्रक्रिया है जिससे हम अपने भोजन को खाते हैं, इंटेक करते हैं। और न्यूट्रिएंट क्या है, उसके अंदर पाए जाने वाले पोषक तत्व यानी कि उसके अंदर पाए जाने वाले कंपोनेंट। इसके अलावा अगर हम देखें तो ये जो हमारे न्यूट्रिएंट्स होते हैं यानी कि ये जो कंपोनेंट होते हैं, इसे दो अलग-अलग भागों में विभाजित किया गया है। सबसे पहले यहाँ पे आ जाते हैं मैक्रो न्यूट्रिएंट और दूसरा यहाँ पे आ जाता है हमारा माइक्रो न्यूट्रिएंट। देखिए ये इनके नाम के रिलेटेड है। यहाँ पे आप देख लीजिए, यहाँ पे दिया गया माइक्रो। माइक्रो शब्द हमारा स्मॉल के लिए यूज होता है, यानी कि कुछ ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो कि हम कम अमाउंट में लेते हैं, जैसे कि विटामिन्स और मिनरल्स। और मैक्रो जो वर्ड है ये हमारा लार्ज के लिए यूज होता है, यानी कि कुछ ऐसे पोषक तत्व होते हैं जो कि हम ज़्यादा अमाउंट में खाते हैं, जैसे कि कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट्स। तो देखिए आज ही की वीडियो में मैं कार्बोहाइड्रेट का टेस्ट किस तरीके से करते हैं, प्रोटीन टेस्ट किस तरीके से किया जाता है, फैट आपके खाने में है या नहीं है इसका टेस्ट किस तरीके से किया जाता है, ये भी मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी। आगे जरा अगर हम देखें तो यहाँ पे हमें बता रखा है फूड हैबिट के अनुसार हमारे जो ऑर्गेनिज्म होते हैं इसको हम तीन अलग-अलग भागों में विभाजित करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे क्या आ जाते हैं, हर्बीवोर्स। हर्बीवोर्स उनको कहते हैं ऐसे ऑर्गेनिज्म जो सिर्फ और सिर्फ प्लांट प्रोडक्ट को इंटेक करते हैं। प्लांट प्रोडक्ट को इंटेक करने वाले को क्या कहते हैं, हर्बीवोर्स कहते हैं, जैसे कि काउ एंड गोट यहाँ पे हमें एग्जाम्पल दिए गए। अगला यहाँ पे आ जाते हैं हमारे कार्निवोर्स। कार्निवोर्स जो होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ फ्लैश वगैरह खाते हैं, वो सिर्फ मांस खाते हैं, जिसका एग्जाम्पल यहाँ पे हमें दे रखा है लायन या फिर टाइगर। और अगले आते हैं ओमनीवोर्स, जो कि दोनों चीजें यहाँ पे खाते हैं। यहाँ पे ये प्लांट प्रोडक्ट भी खाते हैं, यहाँ पे ये फ्लैश वगैरह भी खाते हैं, और इसके एग्जाम्पल में हमें दे रखा है बियर्स, जिसमें हम लोग भी आ जाते हैं, जिसमें हम लोग अगर यहाँ पे प्योर वेजिटेरियन हैं तो वो हर्बीवोर्स में आ जाएगा। प्योर वेजिटेरियन तो वैसे कोई भी नहीं होता, यहाँ पे हम लोग ओमनीवोर्स की कैटेगरी में आते हैं। अब चलिए, जैसा कि मैंने आपके साथ कहा था कि ये जो हमारे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट हैं, इसके टेस्ट मैं आपके साथ डिस्कस करूंगी। तो चलिए इनके जरा टेस्ट को हम डिस्कस करें। अब हम समझेंगे कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट का टेस्ट। तो देखिए सबसे पहले हम समझेंगे कार्बोहाइड्रेट टेस्ट को, जिसे हम टेस्ट फॉर स्टार्च के नाम से भी जानते हैं। तो कई बारी आपके पेपर में टेस्ट फॉर स्टार्च के नाम से आ सकता है या फिर आपका आयोडीन टेस्ट के नाम से भी आ सकता है। क्यों? क्योंकि कार्बोहाइड्रेट का टेस्ट करने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, हमें फूड आइटम लेना पड़ता है और उसके अंदर आयोडीन का सोल्यूशन डालना पड़ता है, वो भी डाइल्यूटेड फॉर्म में। कितने ड्रॉप? दो या तीन ड्रॉप। अगर यहाँ पे हमने आयोडीन के सॉल्यूशन को डाला फूड आइटम के अंदर और ये सीधा यहाँ पे ब्लू ब्लैक कलर का हो गया, ये देखिए ये कलर आपको याद रखना है, ब्लू ब्लैक कलर का हो गया, यानी कि उस फूड आइटम में क्या है, कार्बोहाइड्रेट प्रेजेंट है। तो देखिए ये जो ब्लू ब्लैक कलर है ये हमें दिखाता है कि इसमें स्टार्च है, और साथ ही साथ क्योंकि बस आयोडीन के सॉल्यूशन को डाल के आपका कार्बोहाइड्रेट टेस्ट यहाँ पे हो जाता है, इसलिए इसे कई बार आयोडीन टेस्ट या फिर आपका स्टार्च टेस्ट या फिर कार्बोहाइड्रेट टेस्ट, इन तीनों नामों से यहाँ पे जाना जाता है। और साथ ही साथ यहाँ पे बता रखा है कि जो स्टार्च है वो किस किस चीज़ों में होता है, कौन कौन से फूड आइटम में होता है। तो जैसे जो चीज़ें स्पेशली मीठी होती हैं उन चीज़ों में होता है, जैसे पटैटो, ब्रेड हो गया, इसके अलावा आपके राइस हो गए। अगर आप राइस को दाल में बिना मिलाए खाएं तो आपको वो मीठा टेस्ट देंगे, तो इन सभी चीज़ों में आपका स्टार्च प्रेजेंट होता है। इसके अलावा अगर हम प्रोटीन टेस्ट की बात करें तो प्रोटीन टेस्ट में आपको ये स्टेप्स यहाँ पे याद रखने हैं। सबसे पहले आपको फूड आइटम को लेना है, अगर वो सॉलिड फॉर्म में हो तो आपको क्या करना है, उसको पेस्ट बना लेना है, उसको पाउडर फॉर्म में यहाँ पे बदल देना है। इसके बाद पेस्ट या पाउडर बनाने के बाद आपको करना क्या है, उसमें 10 ड्रॉप गिन के आपको पानी के डालने हैं, वाटर के डालने हैं। देखिए सबसे पहले आपने फूड को जो आपका सॉलिड फॉर्म में था उसको आपने यहाँ पे पेस्ट बनाया या फिर आप कह लीजिए पाउडर बनाया। इसके बाद आपने क्या किया, उसमें 10 ड्रॉप यहाँ पे पानी के डाल दिए। इसके बाद आप कॉपर सल्फेट जिसे हम CuSO4 के नाम से जानते हैं, इसके आप सिर्फ 2 ड्रॉप इसके अंदर डालेंगे। इन तीनों के मिक्स हो जाने के बाद लास्ट में हम कास्टिक सोडा जिसे हम NaOH यानी कि सोडियम हाइड्रोक्साइड के नाम से जानते हैं, इसके 10 ड्रॉप डालेंगे। अगर इन चीज़ों को मिक्स करने के बाद हमारा यहाँ पे वॉयलेट कलर आ गया तो यानी कि यहाँ पे आपका प्रोटीन प्रेजेंट है। तो देखिए यहाँ पे दोबारा मैं इस चीज़ को यहाँ पे बताती हूँ। सबसे पहले आपने क्या करना है, फूड आइटम लेना है, उसे पेस्ट या फिर पाउडर फॉर्म में बदलना है। 10 ड्रॉप आपको वाटर के डालने हैं, 2 ड्रॉप आपको CuSO4 copper sulphate के डालने हैं और आखिरी में 10 ड्रॉप यहाँ पे आपको कास्टिक सोडा यानी कि NaOH के डालने हैं। इसके बाद इन सब के बाद अगर यहाँ पे वॉयलेट कलर आ गया तो यानी कि प्रोटीन वहाँ पे प्रेजेंट है। इसके अलावा अगर हम फैट का टेस्ट करें, ये सबसे आसान टेस्ट माना जाता है। इसके अंदर हमें क्या करना है, बहुत स्मॉल अमाउंट में फूड यहाँ पे ले लेना है, उसको एक पेपर में हमें अच्छे तरीके से रैप करना है और उसे यहाँ पे क्रश कर देना है। मतलब आप एक ब्लैंक शीट ले सकते हैं पतली सी, उसके अंदर आप फूड आइटम डालिए, उसे अच्छे से लपेट दीजिए, उसे क्रश कर दीजिए। उसके बाद थोड़ी देर बाद उसे खोल के देखिए, अगर उस पेपर में वहाँ पे आपके ऑयल के पैचेस आ जाएंगे, हमने देखा भी है नॉर्मली समोसा वगैरह अगर किसी न्यूज़पेपर या फिर किसी एक ब्लैंक पेपर में रैप होता है तो उसके ऊपर इस तरीके से धब्बे यहाँ पे आ जाते हैं। ये अगर इस तरीके से ऑयली पैचेस आ गए तो यानी कि यहाँ पे फैट हमारा प्रेजेंट है। अभी मैंने आप लोगों के साथ कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट टेस्ट यहाँ पे डिस्कस किए। इसके अलावा आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ अभी डिस्कस करूंगी कि हमारे फूड आइटम में और साथ ही साथ अगर हम देखें तो विटामिन्स कितने तरीके के होते हैं और विटामिन्स की डेफिशिएंसी से कौन-कौन सी बीमारियां हो सकती हैं। आप लोगों के स्क्रीन में अब ये इमेज दिखेगी जिसमें मैं आप लोगों के साथ अलग-अलग तरीके के विटामिन्स और उनसे होने वाली डेफिशिएंसी और उसके लक्षण यहाँ पे किस तरीके से रहेंगे, इनको जरा मैं डिस्कस कर रही हूँ। I hope ये जो टॉपिक मैंने आप लोगों के साथ डिस्कस किए, आप लोगों को ये चीज़ें अच्छे से क्लियर हुई होंगी। अब चलिए विटामिन्स और उनकी डेफिशिएंसी से होने वाली बीमारियों को जरा डिस्कस करें।
ये जो टेबल मैं आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ ये आपको क्लास सिक्स की जो साइंस की हमारी एनसीईआरटी की बुक है उसमें चैप्टर टू के अंदर ये टेबल आप लोगों को देखने को मिल जाएगी, जिसके अंदर हम लोगों को यहाँ पे तीन अलग अलग चीज़ें बता रखी हैं। सबसे पहले विटामिन्स और मिनरल्स के नाम यहाँ पे बता रखे हैं, इनकी डेफिशिएंसी से, इनकी कमी से होने वाली यहाँ पे रोग यानी कि बीमारियों के बारे में बता रखा है। इसके अलावा इनके क्या-क्या लक्षण हो सकते हैं, क्या-क्या सिम्टम्स हो सकते हैं, ये हमें साइड में बता रखे हैं। सबसे पहले अगर हम देखें विटामिन ए के बारे में, तो विटामिन ए की कमी अगर किसी भी इंसान के अंदर होती है तो उसका क्या डेफिशिएंसी देखने को मिलेगा उसके अंदर, यहाँ पे उसे लॉस ऑफ विजन यानी कि आंखों की जो रोशनी है उसकी वो लॉस हो सकती है। और इसके क्या-क्या लक्षण देखने को मिल सकते हैं, पुअर विजन यानी कि अच्छे से दिखाई ना देना, रात के समय में लॉस ऑफ विजन हो जाना। इसके अलावा या तो अगर विटामिन ए की बहुत ज़्यादा कमी है तो ये कंप्लीट लॉस ऑफ विजन भी हो सकता है। इसके अलावा यहाँ पे विटामिन बी वन के बारे में बता रखा है कि इसकी डेफिशिएंसी से, इसकी कमी से जो यहाँ पे डिजीज़ होता है उसको हम बेरी बेरी के नाम से जानते हैं, जिसमें जो हमारी मसल्स होती है वो वीक हो जाती है और हमारी जो काम करने के लिए जो हमारी एनर्जी होती है वो भी थोड़ी कम पड़ जाती है। इसके बाद अगर हम आगे बढ़ते हैं तो देखिए आगे यहाँ पे हमें विटामिन सी के बारे में बता रखा है। विटामिन सी की कमी से जो डिजीज़ होता है उसे हम स्कर्वी के नाम से जानते हैं, जिसमें हमारे जो गम्स होते हैं वो वहाँ से ब्लीडिंग शुरू हो जाती है और उनमें जल्दी से हीलिंग नहीं होती, यानी कि जो मसूड़े होते हैं उनमें से खून निकलता है और वो जल्दी से हील नहीं कर पाते। इसके अलावा अगर हम आगे बढ़े तो आगे हमें बता रखा है विटामिन डी के बारे में कि इसकी डेफिशिएंसी से जो बीमारी होती है, जो डिजीज़ होती है, उसको हम रिकेट्स के नाम से जानते हैं, जिसमें हमारे जो बोन्स होती हैं, जो हमारी हड्डियाँ होती हैं, वो सॉफ्ट पड़ जाती हैं और वो कई बार बेंट भी हो सकती हैं। इसके अलावा आगे अगर हम बढ़े तो आगे हमें यहाँ पे कैल्शियम, आयोडीन और आयरन के बारे में बता रखा है। कैल्शियम की कमी से जो डिजीज़ यहाँ पे देखने को मिलते हैं, जो डेफिशिएंसी यहाँ पे देखने को मिलती है, वो हमारे बोन्स और टूथ डिके यानी कि जो हमारी हड्डियाँ हैं और जो हमारे दांत हैं, जो टूथ हैं, वो हमारे टूटने लग जाते हैं, डिके होने लग जाते हैं। तो देखिए यहाँ पे इसके सिम्टम्स बता रखे हैं, लक्षण बता रखे हैं कि हमारे बोन्स जो हैं वो वीक होने लग जाएंगे और दांत जो है वो झड़ने लग जाएंगे। इसके अलावा अगर हम आयोडीन की बात करें तो आयोडीन की कमी से जो यहाँ पे डिजीज़ देखने को मिलता है उसको हम गॉइटर के नाम से जानते हैं। यहाँ पे बता रखा है कि इसका लक्षण क्या है, जो हमारा जो नेक होता है, जो गला होता है, वहाँ पे एक ग्लैंड होता है, वो यहाँ पे स्वेल हो जाएगा और मेंटल डिसेबिलिटी भी हो सकती है बच्चे के अंदर। इसके अलावा हमें यहाँ पे आयरन के बारे में बता रखा है। आखिरी में आयरन की कमी से जो यहाँ पे डिजीज़ देखने को मिलता है उसे हम एनीमिया के नाम से जानते हैं और इसमें हमारे शरीर में कई ज़्यादा वीकनेस देखने को मिलती है। और जैसा कि मैंने बोला, ये आपको जो टेबल है ये आपको क्लास सिक्स की जो आपकी एन सी ई आर टी की बुक है साइंस की, उसमें आपको चैप्टर सेकंड के अंदर ये टेबल देखने को मिल जाएगी। आप वहाँ से भी इसे पढ़ सकते हैं।
डिटेल में मैंने यहाँ पे आप लोगों को एक्सप्लेन कर दिया। I hope ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई है और इस सीरीज़ को आप लोग पसंद करोगे। साथ ही साथ आप मेरे साथ telegram group पे भी जुड़ सकते हो और अगर आपको किसी और विषय की प्लेलिस्ट चाहिए तो आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए, आपको अलग-अलग विषयों की वहाँ पे प्लेलिस्ट बनी हुई है। आप जिस भी विषय की तैयारी कर रहे हैं आप वहाँ से वो वीडियोस एक्सेस कर सकते हैं और इसके पहले वाला पार्ट जो है आपको डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक मिल जाएगी। इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगी अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.